नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी को करता हूँ नमस्कार और आप सभी का हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल में दिल की गहराइयों से अभिनंदन है। दोस्तों, आज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ज्योतिष अपने आप में एक बहुत बड़ा चमत्कार है, चाहे आप मानो या ना मानो। लेकिन आज हम जो बताने जा रहे हैं वो कैंसर, एड्स और बवासीर, यानी ये तीन रोग या कोई सा भी रोग हमारे शरीर में जो उत्पन्न होता है वो पाप ग्रहों के कारण होता है। लेकिन इनमें कैसे आराम मिले तो हम उसके बारे में आज आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इससे पहले हम आप लोगों को बता देना चाहते हैं, यदि अभी तक किसी भाई बहन ने हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली नई नई ज्ञानवर्धक ऑडियो वीडियो समय समय पर देखने के लिए मिलती रहे। दोस्तों, अगर किसी को अपनी कुंडली, जन्म कुंडली, हस्तक रेखा, मस्तक रेखा दिखवानी है तो वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपनी डिटेल भेज सकता है। हमारा व्हाट्सएप नंबर है सत्तर बयालीस सत्तावन अड़तालीस चौबीस, लेकिन इसकी आपको 500 फीस भी जमा करनी होगी। दोस्तों, जो भाई बहन अपनी राशियों के बारे में, वर्तमान ग्रह के बारे में पूछना चाहता है तो वो हमें नाइट में 9 से 11 कॉल कर सकता है, लेकिन इससे पहले आपको हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। दोस्तों, अब हम बताने जा रहे हैं कि कैंसर, एड्स और बवासीर की बीमारी यानी कि रोग शरीर में क्यों उत्पन्न होता है, इसका क्या कारण होता है और इसमें आराम कैसे मिल सकता है, हमें कौन सा रत्न या आपको धारण करना चाहिए, ये हम विस्तार से बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बताएंगे कैंसर। कैंसर किस कारण से शरीर में उत्पन्न होता है? कारण, किसी भी राशि का चंद्रमा होकर छठे, आठवें, बारहवें भाव में हो और उस पर दो या तीन पाप ग्रहों की दृष्टि हो तो ऐसी स्थिति में कैंसर रोग सूचक होता है। शनि और बृहस्पति यदि कर्क या मकर राशि में हो और शनि केतु बृहस्पति पर यदि नीच चंद्रमा या नीच मंगल की दृष्टि हो या चंद्रमा राहु शनि कहीं भी एक साथ बैठे हो तो ऐसी स्थिति में कैंसर रोग होना संभव होता है। दोस्तों, इसमें आराम चाहते हैं तो आप मध्यमा उंगली में तांबे या सोने में मणिक या अनामिका में नीलम पहने। ऑपरेशन के बाद आप पाँच रत्ती का पुखराज और आठ रत्ती का मूंगा पहन लीजिए, इससे आपको राहत मिलेगी। दूसरा रोग है एड्स।
एड्स किस कारण से शरीर में उत्पन्न होता है? कारण शुक्र, मंगल और वृषभ व वृश्चिक राशि में हो और उन पर शनि राहु का प्रकोप हो तो व्यक्ति के अवांछित शारीरिक संबंध के कारण इस रोग की उत्पत्ति की प्रबल संभावनाएँ बढ़ जाती हैं, यानी कि हो जाती हैं। दोस्तों, जब आपको किसी के शरीर में एड्स उत्पन्न हो जाता है तो ऐसी स्थिति में सच्चे मोती की माला गले में पहनकर या जरकन या मून स्टोन, पुखराज, नीलम पहन सकते हैं। इससे एड्स के रोग में आपको राहत मिलेगी। तीसरा रोग है बवासीर। बवासीर शरीर में कैसे उत्पन्न होता है, किस कारण से होता है? कारण सातवां भाव गुदा का कारक है। इस भाव में पाप ग्रह हो और मंगल की दृष्टि हो तो रोग हो जाता है बवासीर का। तो ऐसी स्थिति में आपको सफ़ेद मोती, मून स्टोन, मूँगा या संगे मरियम पहनने से आपको लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति पैसा या जोखिम की वस्तुएँ लेकर यात्रा करते हैं, उनकी सुरक्षा हेतु स्वयं करने के लिए हम और नए नए उपाय बताते रहते हैं। दोस्तों, ज्योतिष बहुत बड़ा चमत्कार है। ज्योतिष के आधार पर बहुत बड़े बड़े संकट दूर हो जाते हैं। ज्योतिष एक बहुत बड़ा ज्ञान है, औषधि है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, यानी कि इसमें बहुत कुछ है। इसलिए ज्योतिष से बहुत कुछ लाभ मिल सकता है, लेकिन बशर्ते जो इसमें सच्ची लगन से विश्वास करता हो और सच्ची लगन से बताए हुए नियमों का या बताए हुए उपायों का टाइम पर नियम करता हो, उसको 100 परसेंट लाभ मिलता है। दोस्तों, आज जो मैंने आपको बताया है कैंसर, एड्स और बवासीर के बारे में, यानी कि हमारे शरीर में किस कारण से उत्पन्न होते हैं, ये मैंने आपको विस्तार से बताया है और इनका मैंने रतन भी आपको कौन सा धारण करना चाहिए ये मैंने विस्तार से बताया है। अगर किसी भाई बहन की समझ में नहीं आया हो तो वो हमें कॉल कर सकता है नाइट में 9 से 11। हम नाइट में दो घंटे निःशुल्क राशियों के बारे में बता बताते हैं और समाधान भी आपको साथ साथ बताते हैं। तो उस वक्त आप हमें अपनी किसी भी समस्या के बारे में कॉल कर सकते हैं। और यदि आपको इनमें से कोई सी ऑडियो वीडियो अच्छी लगे तो मेरे दोस्तों इसे लाइक एंड शेयर जरूर करना और आपकी कोई भी समस्या है तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी को जाते हुए करता हूँ नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।